So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So आज इस वीडियो में हम बात करेंगे BHEL के बारे में। भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड की अगर बात करें तो शेयर ने अच्छे रिटर्न्स आज दिए हैं, काफ़ी बड़ा अवार्ड इन्होंने आज जीता है, जिसकी वजह से हम कह सकते हैं स्टॉक में बढ़त रही है। तो इसके लेवल्स को देखने वाले हैं, स्टॉक में आगे क्या स्ट्रैटेजी आपकी रहनी चाहिए उस चीज़ को हम डिस्कस करेंगे। तो वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक देखना और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर देना। साथ ही आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हो, जिसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो बिल्कुल वीडियो को करते हैं continue. Bharat heavy electrical limited एक सौ सत्रह रुपये पचानवे पैसे के लेवल पे हमें क्लोजिंग देता हुआ नजर आया। एक रुपये पैंसठ पैसे तक की स्टॉक में यहाँ पर हमें बढ़त भी देखने को मिलती है। 1.42% के बेसिस पे शेयर में बढ़त रही है। पिछले पाँच दिनों में स्टॉक कंटिन्यू गिर रहा था। मार्केट के हिसाब से स्टॉक में अगर देखें जिस तरीके से मार्केट डाउन था उसी तरीके से यहाँ पर काफ़ी हद तक जो शेयर्स है वो भी डाउन थे। बट आज यहाँ पर अगर देखें तो बिल्कुल मार्केट के अगेंस्ट से चला है, जिस तरीके से इसने रिटर्न दिए हैं, अच्छी क्लोजिंग रही है। बीच बीच में थोड़ा फ्लक्चुएशंस देखने को मिला, बट बिल्कुल अपसाइड का ही मोमेंटम स्टॉक में नज़र आया है। एक महीने में भी आठ रुपये तक ये शेयर गिरा, छः महीने में चालीस रुपये पैंसठ पैसे तक की बढ़त है और एक साल में पैंतालीस रुपये तक ये बढ़ा है। तो बढ़त के मामले में स्टॉक अच्छा है। तो हाल ही में इन्होंने एक अवार्ड जीता है, BHEL win Hindustan Times Tech Circle Business Transformation Award 2023। तो एक बड़ा यहाँ पर अचीवमेंट हम कह सकते हैं BHEL के लिए। तो एक अच्छा यहाँ पर अगर देखें तो बिल्कुल एक बड़ी जो बड़ा अवार्ड रहता है कंपनीज़ की ओर से दिया जाता है, जैसे यहाँ पर टेक सर्कल बिजनेस ट्रांसफॉर्मेशन इनकी ओर से दिया गया है और excellence in digital execution category में अवार्ड इन्हें मिला है। तो ये चीज़ हमें देखने को यहाँ पर मिल जाता है। तो BHEL जो है आगे भी हमें उम्मीद है कि अच्छे रिटर्न ये दे सकता है। और इसके जो कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़े हैं, जो वॉल्यूम है वो भी अगर हम देखें तो वॉल्यूम कल भी दो करोड़ के अराउंड तक का ही था, दो करोड़ के अराउंड तक का ट्रेड वैल्यू और 66 लाख का कॉम्बिनेंट डिलीवरी था। और वही अगर बात कर लें हम आज की, तो स्टॉक में आज भी दो करोड़ के अराउंड तक का ट्रेड वैल्यू रहा है। तो ये कुछ पॉइंट्स आपको ध्यान में रखने हैं। बट जो कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़े हैं वो कहीं ना कहीं यहाँ पर नेगेटिव नज़र आ रहे हैं। कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़ों में हंड्रेड परसेंट लोग जो है वो स्टॉक में अभी भी सेल करने के लिए कह रहे हैं। तो एक कुछ ऐसी चीज़ें भी हमें नज़र आ जाती हैं। लेवल्स इंपॉर्टेंट है तो लेवल्स को हम डिस्कस करने वाले हैं। तो बिल्कुल यहाँ पर आप देखोगे तो शेयर ने आज गिरावट बताई है। मॉर्निंग में ही एक गैप डाउन हुआ था, जिस तरीके से मार्केट गैप डाउन ओपन हुआ वैसा ही यहाँ पर BHEL जो है इसमें भी हमें एक गैप डाउन मोमेंटम आज हमें नज़र आया है। और वही अगर हम देखें जैसे ही ये शेयर डाउन आया उसके बाद थोड़ा बहुत अपसाइड की ओर की रिकवरी इस शेयर ने बताई है और धीरे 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 ये ऊपर की ओर जा रहा है। ठीक है, तो यहाँ पर अगर हम देखें तो कल भी हमने कुछ लेवल्स डिस्कस किए थे, कुछ पॉइंट्स हमने डिस्कस किए थे।
उन पॉइंट्स में मैंने क्लियरली कहा था कि ये एक सौ अठारह रुपये का जो लेवल है, ऐसा नहीं है कि अठारह, एक सौ अठारह रुपये के लेवल से अगर ये इसने ब्रेकडाउन दिया है तो इसका मतलब ये नहीं है कि यहाँ से फॉल जो है वो कंटिन्यू होगा, ये शेयर बढ़ भी सकता है। और एक चीज़ हमने कही भी थी कि अगर यहाँ पर ये अगेन एक सौ अठारह रुपये के लेवल के ऊपर सस्टेन कर जाता है तो शेयर में जो बढ़त है वो यहाँ से कंटिन्यू रह सकती है, ठीक है। और यहाँ पर अगर हम देखें एक सौ बाईस रुपये से एक सौ तेईस रुपये के अराउंड ये शेयर जो है इजी तरीके से यहाँ पर मोमेंटम बता सकता है, इजी तरीके से ये जो शेयर है ऊपर की ओर जा सकता है। तो ये कुछ पॉइंट्स हैं जिनके ऊपर भी आपको यहाँ पर फोकस करना है, ठीक है। तो यहाँ से भले ही गिरावट आई हो बट शेयर ने, सॉरी, यहाँ से भले ही आपको बढ़त देखने को मिली हो बट एक सौ अठारह रुपये के ऊपर अगर सस्टेन कर जाता है तो वन ट्वेंटी थ्री के अराउंड भी है जा सकता है। तो एक सौ अठारह रुपये का लेवल इंपॉर्टेंट क्यों है और वन ट्वेंटी थ्री का लेवल इतना इंपॉर्टेंट क्यों है वो भी मैं आगे बताऊंगा। बट उससे पहले एक चीज़ मैं यहाँ पर आपको क्लियर कर देता हूँ कि स्टॉक में आपको कल के लिए इसमें क्या स्ट्रेटजी रखनी चाहिए, किस हिसाब से आपको आगे इसमें प्लान करना चाहिए। तो यहाँ पर अगर देखें कहीं ना कहीं एक राइजिंग वेज टाइप चैनल बनाने की यहाँ पर कोशिश, अ, शेयर में देखने को हमें मिल रही है। बिल्कुल यहाँ पर आप देख सकते हो ऊपर से एक रेजिस्टेंस लेवल है, डाउन साइड की ओर से आप देखोगे एक सपोर्ट लेवल भी यहाँ पर बन रहा है। तो एक अपसाइड डाउन मोमेंटम हमें देखने को यहाँ पर मिलते हैं। ऊपर से रिजेक्शंस आप देखो, यहाँ से शेयर गिरा, यहाँ से गिरा, बिल्कुल कंटिन्यू इस पर्टिकुलर रेंज से ये डाउन, अ, रिजेक्शन ले रहा है। और वही अगर बात कर ले डाउन साइड की ओर से भी स्टॉक ने हमें अच्छे सपोर्ट यहाँ पर बताया, तो एक अपसाइड डाउन मोमेंटम हमें, अ, BHEL में देखने को यहाँ पर मिल जाता है। तो यहाँ पर अगर देखें तो ये धीरे धीरे एक सौ अठारह तक तो जा सकता है, बट अगर इसने यही लेवल डाउन साइड की ओर अगर ब्रेकडाउन दे देता है तो एक बड़ी गिरावट यहाँ से आ सकती है। बट एक सौ अठारह के ऊपर सस्टेन कर जाता है तो एक अच्छी बढ़त रहेगी। तो एक चीज़ आपको ध्यान रखनी है, अगर आपको ट्रेड करना है तो इसके नीचे आप कर सकते हो, अ, एक सौ सोलह के, अ, नीचे आप कर सकते हो, बट वही अगर ऊपर करना है तो एक सौ अठारह के ऊपर ही आपको करना चाहिए। तो ये कुछ रेंज है जिसको आपको ध्यान में रखना है। बाकी जो एक सौ अठारह रुपये का लेवल है, और पहले तो हम बात कर लेते हैं अगर ऊपर जाता है तो एक सौ तेईस रुपये का लेवल इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्यों है कि वो लेवल हम काफ़ी टाइम से डिस्कस कर रहे हैं। तो यहाँ पर आप क्लियरली देख सकते हो कि अगर ये शेयर ऊपर जा रहा है तो ये ऊपर क्यों जा रहा है, क्योंकि ये जो शेयर है कहीं ना कहीं पिछले कुछ टाइम से एक रेंज में ये फंसा हुआ था। यहाँ पर अगर BHEL की बात करें तो काफ़ी टाइम से BHEL एक रेंज में था, ठीक है। इस रेंज के अंदर ही ये ट्रेड कर रहा था। ऊपर से स्टॉक में रेजिस्टेंस मिल रहे थे, डाउन साइड की ओर से स्टॉक में यहाँ पर सपोर्ट हमें देखने को मिल रहा था। इन्हीं अपसाइड डाउन मोमेंटम के चलते आप अगर देखोगे इस रेंज का यहाँ पर ब्रेकडाउन मिला, ब्रेकडाउन यहाँ पर मिला है हमें, और ब्रेकडाउन के बाद स्टॉक में अगर हम देखें तो बिल्कुल यहाँ से एक गिरावट नज़र आ जाती है।
और इसी गिरावट के चलते अगर आप देखो जो एक सौ अठारह रुपये का लेवल है, एक सौ अठारह रुपये का लेवल भी ये शेयर डाउन साइड की ओर ब्रेक करता हुआ नजर आ रहा है। और वहीं अगर देखें एक सौ अठारह रुपये के लेवल के ऊपर अगर ये सस्टेन कर जाता है तो हम यहाँ पर एक सौ तेईस रुपये का लेवल इसीलिए बार-बार बोल रहे हैं क्योंकि जहाँ से ब्रेकडाउन मिला था वहाँ पर ये शेयर सस्टेन करने की कोशिश कर सकता है। सॉरी फॉर इंटरप्टिंग। तो यहाँ पर अगर देखें जो एक सौ तेईस, एक सौ बाईस रुपये का लेवल है वहाँ तक ये सस्टेन कर सकता है, फिर यहाँ से एक डाउन साइड की ओर का मोमेंटम हमें देखने को मिल सकता है। तो इसीलिए लेवल हमारे लिए इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इस लेवल के ऊपर भी आपको फोकस रखना है। और रही बात एक सौ अठारह रुपये के लेवल की, तो ये लेवल हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्यों है वो भी हम यहाँ पर देख लेते हैं। तो इसे हम देखने वाले हैं वन वीक के टाइम फ्रेम पर। तो वन वीक के टाइम फ्रेम पर हमें थोड़ा पीछे चलें तो आप देखोगे कि एक सौ अठारह के लेवल से एक बड़ी गिरावट आई थी और एक इंपॉर्टेंट चीज़ कही थी कि मैंने कहीं ना कहीं ये इस पर्टिकुलर पॉइंट पे भी सपोर्ट ले सकता है एक सौ चार रुपये के अराउंड के लेवल पे, ठीक है। तो ये लेवल भी हमने मार्क किया था कि अगर गिरावट कंटिन्यू ही रहती है तो एक सौ चार के लेवल पे ये आ सकता है। तो ये पॉइंट भी आपको ध्यान में रखना है। सो, यहाँ पर अगर देखें BHEL को लेकर काफ़ी कुछ बातें हमने की। सो आई होप आपको ये वीडियो हेल्पफुल और अच्छा लगा होगा। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो, वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। और एक इंपॉर्टेंट चीज़, कोई भी शेयर में अगर आप इन्वेस्टमेंट करते हो तो इन शेयर्स का एक बार एनालिसिस आपको ज़रूर करना है। कोई भी शेयर में बगैर एनालिसिस किए, बगैर अपने पर्सनल एडवाइज़र की एडवाइस लिए बगैर अगर आप इन्वेस्टमेंट करते हो तो आपको लॉस हो सकता है। तो प्लीज़ आप एक बार कंसल्ट करें, फिर ही किसी भी पर्टिकुलर शेयर में इन्वेस्ट करें। Thank you.